मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज जो रेसिपी लेके आई हूँ बहुत टेस्टी, हेल्दी और मतलब थकान कमजोरी दूर करने के लिए तो बहुत रामबाण है, जो हम आज बनाएंगे इस मखाना दूध और बादाम से। तो इसे मखाना मिल्क-शेक हमने नाम दिया है, आप क्या नाम दे दोगे कमेंट ज़रूर करना। तो ये 50 ग्राम मखाना हमने लिया है और कढ़ाई पहले से ही हमने रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें आधा चम्मच घी डाल के इस तरह इसे भून लेंगे और इसे ठंडा होने तक निकाल लेंगे। हमारा मखाना भुन गया है और ठंडा होने देंगे इसे। तब तक कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच पानी सेम कढ़ाई में। और दूध ये हमने लिया है, एक लीटर दूध हमारा है, ये पहले से थोड़ा गर्म है, तो आराम से उठाइएगा अगर आपके दूध गर्म है तो। और इसे कढ़ाई में डाल देंगे। पानी डालने से फ्रेंड्स ये होता है कि कढ़ाई में दूध चिपकता कम है। तो ये हम दूध कंटिन्यू चलाते हुए बिल्कुल गाढ़ा करेंगे। बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और इसे व्रत में भी खा सकते हो। सबसे ख़ास बात तो ये है कि आप व्रत अगर हो तो ये व्रत में भी पी लीजिए एक गिलास, दिन भर की कमजोरी थकान दूर हो जाती है। तो ये दो चम्मच घी हम जो दूध हमने लिया है ना, इसमें भिगाएंगे केसर। तो इसमें केसर हमने भिगा दिया है और एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें मखाना हम पीस लेंगे। तो इसे हम पीस के दिखा रहे हैं आपको। तो देखिए मखाना हमारा अच्छे से पीस गया है और ये बिल्कुल ना सूजी होता है ना, सूजी के फॉर्म में है, जो बारीक वाली सूजी होती है, तो उसी तरह से ये हमने पीसा है। और ये हम बादाम ले रहे हैं, तो बादाम 20 से 25 होंगे। और इसे थोड़ा सा ये रात को ही भिगाया था मैंने, लेकिन इसे छिलका उतारने के चक्कर में पानी गर्म कर दिए ना, तो छिलका फटाफट उतर गया। और इसमें डाल देंगे दूध दो तीन चम्मच और इसे हम पीस लेंगे, अच्छे से पेस्ट बना लेंगे इसका। तो ये देखिए कितना अच्छा थिक पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। यहाँ पे बिल्कुल गाढ़ा है ये। और अब हम क्या करेंगे, दूध में एक एक चम्मच डालेंगे इसे, थोड़ा दूध कंटिन्यू इसे चलाते हुए हम और डाल देंगे एक एक चम्मच करके। ये देखिए इस तरह से हम इसमें डाल देंगे, सारे को चलाते रहेंगे। अच्छा, इसमें ये नहीं है कि मतलब इसमें कोई लम्स वगैरह पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये अपने आप ही इसमें घुल मिल जाता है। तो इसे इस तरह चला देंगे। चलाते हुए हम इसे बनाएंगे, क्योंकि ऐसे दूध हमको बिल्कुल ठीक से रखना, लम्स नहीं चाहिए हमें। और इसमें हम मखाना के जो बूरा बनाया था वो भी डाल दे रहे हैं, मखाना पाउडर।
तो ये मखाना पाउडर से भी लम्स नहीं पड़ेंगे, बस थोड़ा सा दिख रहे हैं कि हाँ दिखेंगे, बट ये सही से हो जाएँगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ऊपर डाल देंगे केसर वाला दूध जो हमने बना के रखा था पहले से ही, इस तरह से। और ये हम डालने हैं चीनी का बूरा। तो ये ग्राम से हम कहें तो ये पचास ग्राम है, आप कम ज़्यादा इसमें कर सकते हो। जो आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आज मीठा कर सकते हो। अगर आप ऐसे खाना पीना चाहते हो तो इसमें नहीं भी डालो तो भी ये सही रहता है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। इलायची पाउडर डालेंगे आधा चम्मच और इसे हम चलाते हुए पकाएंगे ताकि हमारा जो सेक बन रहा है ना बिल्कुल थिक बने, जो पीने में मतलब सही रहे। तो इस तरह देखिए बिल्कुल तैयार हो चुका है और गाढ़ा भी हो गया है ये। और इतने में हमको लगता है तीन गिलास हमारा तैयार होगा। ये देखिए अच्छे से हो गया, गैस बंद कर देंगे। थोड़ा सा इसमें डालेंगे बादाम और पिस्ता ऊपर से डाल देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे, गिलास में सर्व करेंगे। तो ये गिलास में हम डाल के दिखा रहे हैं आपको। ये देखिए कितने प्यारे दिख रहे हैं फ्रेंड्स। ये एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे कहने पे। और थकान कमज़ोरी बहुत ही अच्छी चीज़ है और व्रत में तो एकदम बहुत ही मज़ा आ जाएगा। तो आप व्रत में ही इसे खा सकते हो। थोड़ा सा हम बादाम पिस्ता से सजाएंगे इस तरह से गिलास पे। फ्रेंड्स ये वाली रेसिपी आपको थोड़ी सी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी रेसिपी देखने के लिए और बनाने के लिए। और थोड़ा सा केसर के धागे ऊपर से डाल देंगे और ये पिस्ता और बादाम से सजा देंगे। तो हमारा ये बिल्कुल रेडी है पीने के लिए। अब आप अगर व्रत नहीं हो ना तब भी इसे बना के पीजिए, बहुत टेस्टी लगते हैं। मैं बार बार एक ही चीज़ बोलूँगी कि बहुत टेस्टी लगते हैं ये, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे। और इतनी देर आप लोग बने रहते हो, धन्यवाद इसके लिए। और देखिए मैं पास करके आपको दिखा देती हूँ। तो ये गिलास उठाइए और फटाफट पी जाइए।